एक तरफ जहां सरकार महिला हेल्प और मिशन शक्ती जैसे प्रोग्राम चला रही है जिससे महिलाओं में होने वाले अपरादों को रोका जा सके लेकिन उतर प्रदेश के हर दोई जिले में महिलाओं पर होने वाले अपराद रुकने का अननाम नहीं ले रहे है यहां तक कि छोटी बच्चियां भी अशलील छेड़ खानी का शिकार हो रही है आपको बता दे कि ताजा मामला कोतवाली शहर के हरी पुर्वा का है जहां पर अंडा लेने गई एक छे वर्षिया बच्ची के साथ यूवक ने छेड़ चाड़ की और जब बच्ची की मा यूवक से पूछताच करने गई तब यूवक ने उनके साथ ना सिर्फ मार पीच की बलकि गाली गलोज भी की जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है और तो और शिकायत करने आये पिता को कोतवाली शहर पुलिस ने शांती भंक के आरोप में हवालात में डाल दिया पीडिता के पिता ने पुलिस कार्याले पहुचकर अपर पुलिस अदिक्षक कपिल देव सिंग को प्रातना पत्र दिया और आरोपी यूवक के विरोध कारवाई की मांग की है बच्ची की मा ने बताया कि घर में पती और बच्चों के ना होने पर उसने अपनी छे वर्षिय बच्ची को अंडा लेने के लिए दुकानदार के पास भेजा तो दुकानदार पारस निवासी हरी पुर्वा ने बच्ची को आदा घंटा बिठा कर रखा इस वरान बच्ची के साथ अश्लीर हरकते करना शुरू कर दी जब बच्ची की मा पूछताज करने यूवक के पास गई तो उसने मा के साथ मार पीट की और गाली कलोज भी की इस बाबत अपर पुलिस अदिक्षक पश्चिमी कपिल देव शिंग को शिकायत दी गई है अबी अबी एक माता पिता परिजन अपनी छोटी पुत्री के साथ इस तरह की घटना होने के संबन में आविदन पत्र दिया गया है इसमें पुस्तास से ऐसा पतीत हुए इनका पहले भी जगा हुआ था प्रभारी निदिश्यक पोत्वाली नगर को मेरे द्वारा स्वें फोन कर इसमें तत्काल निस्पच्छ और तवरित कारवाई करने के लिए निदिशित कर गिया इसको मा के साथ मार पीड हुए कुछ ऐसा वीडियो आ रहा है सामने अब जिस वाइरल वीडियो की आप बात कर रहे हैं वो सभी अधी ऐसे हैं तो वो संग्यार में लिये जाएंगे ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को खिलिक कर हमारी चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब करें थैन्ने वाल जे बीडी बैंक्वेट्स लाए हैं इंक्रेडिबल मारिज पालेस राजगराना नीचि दोने बीडिड़ के लाएं जे बाइंग लाएं आपटेश कावेटेश इंक्रेश के कर्कावाइब बीचार्ण चैनल को रहता लाएंगे अंपाटश राजगराना जे बीडिये बैंक्वेट्स inटरफ